जागरन प्रकाशन के शेरों में 7% की गिरावट, Q2 नतीजों से निराश निवेश को नेकी बिक्वाली वित्तिय वर्ष 2023-20, Q2-FY-24 की जुलाई से सितंबर तिमाही में कमपनी का मुनाफा सालाना आधार पर 17% घटकर 41 करोड रुपए हो गया। पिछले तीन महीनों में जागरन प्रकाशन के स्टॉक में बेंचमार्क सिंसिक्स में 4 प्रतिशत की गिरावट के मुकाबले 6 प्रतिशत की गिरावट आई है, जागरन प्रकाशन के शेरों में आज 31 अक्टूबर को 7 फीसदी तक की गिरावट आई है, यह स्टॉक इस समय, 6. दशमलव साथ दो फीसदी लुढक कर 97.80 रुपए के भाव पर ट्रेड कर रहा है दरसल मौजूदा वित्वर्ष की दूसरी तिमाही में कम्पनी का प्रदर्शन कमजोर रहा जिसके चलते निवेशकों ने आज दिक्वाली की है वित्वर्ष दो हजार तेईस से चौबीस की जुलाई से सितमबर तिमाही में कम्पनी का मुनाफासालाना आधार पर 17 फीसदी घटकर 41 करोड रुपए हो गया पिछले तीन महीनों में जागर्ण प्रकाशन के स्टॉक में बेंचमार्ट सिन्सिक्स में 4 प्रतिशत की गिरावट के मुकाबले 6 प्रतिशत की गिरावट आई है कैसे रहे तिमाही नतीजे जागर्ण प्रकाशन का Consolidated Operating Revenue Q2FY24 में सालाना आधार पर 1 फीसदी बढ़कर 458 करोड रुपए हो गया जबकि Q2FY23 में यह 454 करोड रुपए था तिमाही के दौरान दैनिक जागर्ण के Operating Revenue में सालाना 5 प्रतिशत की गिरावट आई जबकि मुनाफे में सालाना 26 प्रतिशत की गिरावट आई इस बीच अन्य प्रकाशनों का Operating Revenue Q2FY24 में सालाना आधार पर 46 प्रतिशती बढ़कर 67 करोड रुपए हो गया दिजिटल सेग्मेंट में भी Q2FY24 में अच्छा प्रतिशन देखा गया इसका Revenue सालाना आधार पर 35 प्रतिशत बढ़कर 27 करोड रुपए हो गया इसके अलावा Radio सेग्मेंट से Operating Revenue Q2FY24 में सालाना आधार पर 8 प्रतिशत बढ़ा कमपनी का बयान Q2FY24 के प्रदर्शन पर टिपपणी करते हुए जागर्न प्रकाशन के चेयर्मैन महेंदर मोहन गुपता ने कहा रेडियो बिजनेस, डिजिटल बिजनेस की ग्रोथ और नई दुनिया के असाधारन प्रदर्शन के कारण चालू तिमाही के दौरान कमपनी के राजस्व में कुछ वृद्धी हुई उन्होंने कहा कि मुद्रास्वीती में कमी और सरकारी खर्च में बढ़ोतरी के कारण मैनेजमेंट को विक्त वर्ष 2024 की दूसरी छमाही में सुधार की उम्मीद है उन्हें उम्मीद है कि कीमतों में नर्मी के कारण अखबारी कागस की लागत में बचत के साथ साथ राजस्व में बढ़ोतरी के कारण आगे चल कर मुनाफा भी बहतर होगा